बालागार जिले का काना नेशनल पार्क इस समय बागों से गुल जार है जहां देश भर में पारा 40 डिगरी के पार पहुंच चुका है वहीं इस तप्ती गर्मी में काना के हरे बरे जंगल परियटकों को बड़ी राहत देते है यहना केवल अपेक्चाकरत तापमान कम रहता है बलकि चार और फैली हर्याली भी शकून देती है काना आने वाले शभी परियटक दिल में बाग देखने की चले कर ही आते हैं ऐसे में उन्हें राइट के दौरान बाग दिखा जाए तो सोने से सुआगा हो जाता है रव्यार का दिन काना के परियटकों के लिए भाग की साली साबीत हुआ सुबह की सपारी में परियटकों को 19 बाग देखने मिले ये काना के किसली काना मुक्की और सरही सही चारो जून में देखे गए हैं देखे जाने वाले बागों में सावक और बारा वैस्क बाग सामिल है lub जानकार बताते है कि इस समय मोशं में गर्मी की वजह से जाडियों के सूक जाने से द्रश्णि तब बढ़ जाती है शाती वन प्रानी की गर्मी से राहत की तलास में जल स्रोतों के आसपास आ जाते हैं इसलिए काना पार्क में इस समय बाग और अन्य जानवर आसानी से परियट को कोद देखने मिल जाते हैं वहीं पार्क के डिप्टी डारेक्टर पुनीत गोयल काना में बागो की बढ़ती आबादी से उत्साहित हैं उनका कैना है कि काना में बाग शावक बढ़े हो रहे हैं और नए शावक भी जूडते जा रहे हैं ये काना के लिए एक अच्छे संकेत है उन्होंने बता है कि काना में बागो की आबादी सतत बढ़ रही है अभी कई मादाओं की सावक है जो आगे भी संक्या बढ़ने के शंकेत है कि बागे कि अच्छे सावक बता है आप देख रहे हैं माला खट खबर बार बार